नमस्कार दोस्तों, CEC के इस लाइव Edusat लेक्चर में एक बार फिर से आप सभी का स्वागत है। मित्रों, जैसा कि आप सब जानते हैं, Hindi ki kaaljaye Rachna इस सीरीज़ के, इस श्रृंखला के अंतर्गत अभी तक हमने आपके लिए बहुत से लेक्चर्स आयोजित किए हैं। अपने पिछले सेशन में हमने Tulsidas की Vinay Patrika पर चर्चा की थी। मित्रों, आज के इस सेशन में भी हम Vinay Patrika पर विस्तार से चर्चा करेंगे और इस चर्चा के लिए एक बार फिर से हमारे साथ हमारे स्टूडियो में मौजूद हैं doctor P C Tandon. Doctor P C Tandon professor हैं दिल्ली विश्वविद्यालय के Hindi विभाग में और निरंतर CEC के लाइव Edusat लेक्चर्स के माध्यम से हमें जानकारियां देते हैं, हमारे ज्ञान में वृद्धि करते हैं। उम्मीद करती हूं कि आज का ये लेक्चर भी हम सबके लिए ज्ञान वृद्धि करने वाला होने वाला है, यानी कि हमारी हमें जितना भी ज्ञान है उसमें और वृद्धि करने वाला होने वाला है। तो मित्रों, मैं सबसे पहले स्वागत करना चाहूँगी हमारे आज के expert doctor P C Tandon साहब का, और इनके माध्यम से ही हम Vinay Patrika के बारे में और जानेंगे और समझेंगे। डॉक्टर टंडन, आपका स्वागत है।
जी नमस्कार, धन्यवाद। नमस्कार मित्रों, Vinay Patrika पर चर्चा हम कर रहे हैं <clears throat> और Vinay Patrika जैसा कि हम सभी भली भांति जानते हैं कि Tulsidas विरचित एक बहुत ही महत्वपूर्ण दुर्लभ ग्रंथ है Vinay Patrika, और जिसकी चर्चा करते हुए हमने इस दृष्टि से विचार किया था कि विनय भरी एक पत्रिका है, एक पत्र है जो Tulsidas अपने आराध्य, अपने इष्ट Ram के पास भेजना चाहते हैं, जिसमें अपनी समस्त समस्याओं का विवरण प्रस्तुत करते हुए उनके निदान की अपेक्षा और प्रार्थना वो अपने आराध्य से, अपने प्रभु से करना चाहते हैं। Tulsidas हम <clears throat> जानते हैं कि मध्यकालीन, जो पूर्व मध्यकालीन भक्ति काव्य जिसको हम कहते हैं, उसकी Ram काव्य धारा के प्रवर्तक कवि हैं। और Ram काव्य, क्योंकि Ram जो हैं वो भारतीय सभ्यता और संस्कृति के एक प्रतीक पुरुष माने जाते हैं। Ram और कृष्ण जो हैं, इन दो प्रतीक पुरुषों को लेकर Hindi साहित्य में और भारतीय वांग्मय में बहुत सारे रचनाकारों ने अलग-अलग तरह से अपनी लेखनी का, उसकी प्रतिभा का परिचय दिया है। Tulsidas भी एक संत कवि तो हैं ही और बहुत स्थापित और प्रतिष्ठित भक्त भी हैं। तो उनकी जो भक्ति है, उस भक्ति में एक विशेष प्रकार की भावना, जिसको हम प्रपत्ति कहते हैं, प्रपत्ति में भक्त अपने आप को एकदम दीनहीन बनाकर प्रस्तुत करता है और अपने आराध्य को बहुत शक्तिशाली और सर्वगुण संपन्न और समर्थ विधाता के रूप में प्रस्तुत करता है। तो तुलसी की यह जो रचना है Vinay Patrika, इसमें उन्होंने Ram के समक्ष जो विनय की पत्रिका भेजी है, अपना एक रिक्वेस्ट लेटर या एक आवेदन पत्र जो भेजा है, उस आवेदन पत्र में वो अपनी जीवन संबंधी इस भवसागर से जुड़ी हुई तमाम समस्याओं और चुनौतियों का विवरण करते हुए ये प्रार्थना करते हैं कि यह जो आवागमन है, यह जो सांसारिक कष्ट हैं, यह जो दैहिक भौतिक कष्ट हैं, इनसे मुक्ति मिले और वो स्थायी रूप से प्रभु Ram के चरणों में वास करें। ये इस तरह की एक पत्रिका और क्योंकि Ram तो अंतर्यामी हैं, सर्वज्ञानी हैं और भक्तवत्सल हैं, रक्षक हैं, तो ऐसे समस्त गुणों से संपन्न आराध्य के प्रति वो अपनी भक्ति भावना व्यक्त करते हैं। इस रचना में इन तमाम मुद्दों को, इन पक्षों को जब तुलसी रखते हैं अपनी विनम्रता के साथ, तो ये इस ये जो रचना है ये एक महाकाव्यात्मक रचना बन जाती है। हालांकि ये मुक्तक रचना है, लेकिन फिर भी कथा की जो जो वस्तु है, विषय वस्तु है, उसकी अन्विति बनी रहती है, ये एक बड़ी बात है। तो तुलसी इसमें अपने मनोभावों को, भक्ति भावों को व्यक्त करते हुए, अपने को बहुत दीनहीन प्रस्तुत करते हुए Ram से प्रार्थना करते हैं। तो प्रकारांतर से इन सब मुद्दों पर विचार करते हुए <clears throat> तुलसी उसमें बहुत से दार्शनिक मुद्दों को भी उठाते हैं। जो दर्शन जिसके अंतर्गत हम ये देखते हैं कि जीवन क्या है, जिसके अंतर्गत हम ये देखते हैं कि सृष्टि क्या है, इसी के अंतर्गत हम ये देखते हैं कि वो सर्वशक्तिमान आराध्य Ram जो हैं वो सर्वगुण संपन्न हैं, उनकी शक्ति और सामर्थ्य क्या है, तो ईश्वर क्या है, जगत क्या है, आत्मा क्या है, परमात्मा क्या है, ऐसे तमाम मुद्दे प्रकारांतर से इसके माध्यम से उठते हैं। तो दार्शनिक दृष्टि से या दर्शन की दृष्टि से यह रचना बड़ी दुर्लभ है। और जैसा कि हमने चर्चा की कि भाषा, शिल्प और कला की दृष्टि से तथा विषय वस्तु के संगम की दृष्टि से Vinay Patrika वास्तव में एक दुर्लभ kaaljaye Rachna है, क्योंकि इस रचना को तब भी आज से डेढ़ सौ वर्ष पहले, ये आज से साढ़े चार सौ पाँच सौ वर्ष पहले जब तुलसी का समय था भक्तिकाल, उस समय भी और सौ डेढ़ सौ साल पहले भी और आज भी उसको अगर हम पढ़ते हैं तो उसकी जो प्रासंगिकता है, उसकी जो विषय वस्तु की सार्थकता है, वह उसी तरह बनी हुई दिखाई देती है।
किसी भी रचना की और रचनाकार की प्रामाणिकता का, उसके कालजयी होने का एक प्रमाण यह भी होता है। तो Vinay Patrika इस दृष्टि से बड़ी महत्वपूर्ण है कि जिन जिन विषयों को, जिन जिन क्षेत्रों में तुलसी ले जाना चाहते हैं इस Rachna के माध्यम से, वह आज भी उसी तरह सार्थक और प्रासंगिक बने हुए हैं। और एक आराध्य और आराधक का जो संबंध है, भक्त और ईश्वर का जो संबंध है, वो संबंध भी आज उसी तरह से बरकरार हैं। बर, प, पर तुलसी जिस साधना की बात करते हैं, जिस निष्ठा की बात करते हैं, जिस ईमानदारी की बात करते हैं, हम उस पर ज़रूर विचार करते हैं कि वह आज उस रूप में विद्यमान है या नहीं। तो यह Rachna जिसको हम Vinay Patrika के रूप में जानते हैं, दर्शन की दृष्टि से बहुत ही महत्वपूर्ण Rachna है। जो Hindi की कुछ ही रचनाएं हैं जिनको हम दर्शन की दृष्टि से महत्वपूर्ण मानते हैं, उनमें Vinay Patrika भी एक है। तो आज उसी दर्शन पक्ष पर विशेष रूप से हम अपनी चर्चा को केंद्रित रखते हैं। Tulsidas ने यूँ तो बहुत सारे ग्रंथ लिखे, लेकिन रामचरितमानस, Vinay Patrika, गीतावली और कवितावली आदि ये वो रचनाएं हैं जो तुलसी को विश्व के साहित्य जगत में, साहित्य आकाश में अलग तरह से स्थापित करते हैं। तो Vinay Patrika के प्रणेता Tulsidas, जो रामचरितमानस जैसा दुर्लभ महाकाव्य Hindi जगत को, भारतीय वांग्मय को देते हैं, उन्हीं पर आज हम चर्चा केंद्रित करते हैं। रामचरितमानस और Vinay Patrika के प्रणेता Tulsidas जीवन के महान विश्लेषक थे। किसी भी दार्शनिक का, क्योंकि Tulsidas संत भी हैं, कवि भी हैं, भक्त भी हैं, दार्शनिक भी हैं, जीवन को, सृष्टि को देखने समझने का उनका अपना एक विशिष्ट नज़रिया है, एक दृष्टिकोण है। तो उन्होंने जीवन का विश्लेषण, क्योंकि ये क्षणभंगुरता जो है जीवन की, जिसकी बात संतों ने, भक्तों ने अलग-अलग तरह से कही है। कबीर भी कहते हैं, पानी केरा बुदबुदा अस मानुष की जात। तो एक, एक बुलबुले की तरह है मनुष्य का जीवन, उठता है और समाप्त हो जाता है। तो कहाँ से आता है, कहाँ जाता है, इसके पीछे नियामक कौन है और जो जीवनचर्या है उसका स्वरूप क्या होता है, ये तमाम मुद्दे हैं जिनको तुलसी भी उठाते हैं। तो उन्होंने जीवन का विश्लेषण बड़ी बारीकी से, बड़ी सूक्ष्मता के साथ किया है। एक उच्च कोटि के दार्शनिक विद्वान की तरह तुलसी हमारे सामने अगर आते हैं तो वो Vinay Patrika के माध्यम से आते हैं। <clears throat> महान कवि जब भावात्मक होता है तो दार्शनिक भी होता है। कवि की महानता का एक लक्षण यह भी है कि उसकी भावना के साथ साथ उसकी जो दार्शनिक चेतना है वह भी प्रवहमान होती है। और वह महान दार्शनिक जब हमारे समक्ष कविता के माध्यम से आता है तो विचारों की एक सुदीर्घ श्रृंखला लेकर हमारे सामने प्रकट होता है। इसीलिए महान कवि चिंतक, विचारक भी होते हैं, मननशील भी होते हैं, दार्शनिक और भावुक कवि भी होते हैं और इन सब का संगम, इन सब का समन्वय एक कालजयी कवि एक साथ करता हुआ आगे बढ़ता है। तुलसी पर ये बातें विशेष रूप से हम देख सकते हैं कि क्रियान्वित होती हैं, लागू होती हैं, क्योंकि वे ऐसे पहले भक्त कवि थे जिनकी भक्ति केवल औपचारिकता मात्र नहीं थी, वो कोई परंपरा का निर्वाह मात्र नहीं थी, कोरी भक्ति नहीं थी। उस भक्तिभाव में एक जीवन की अनुभूति थी और सृष्टि के प्रति एक विशिष्ट दृष्टिकोण विद्यमान था। मानस जैसी Rachna में उनके अवतारवादी दृष्टिकोण को हम देख सकते हैं। उन्होंने अपनी भक्ति और जीवन दर्शन के माध्यम से प्रभु Ram जो बार बार अवतरित होते हैं, जिनकी चर्चा हम अलग अलग तरह से कृष्ण और Ram के माध्यम के संदर्भ में देखते भी हैं, यदा यदा ही धर्मस्य ग्लानिर्भवति भारत, और तुलसी भी कहते हैं कि जब जब होई धर्म की हानि, तो वो अवतारवादी जो तुलसी Ram है उनका भक्तिभाव उनके प्रति तुलसी का प्रकट होता है। Vinay Patrika में अद्वैतवाद और दास्य भक्ति इनका विलक्षण समन्वय या संगम मिलता है। आदि गुरु शंकराचार्य ने जिस अद्वैतवाद की स्थापना की थी, जिसकी प्रतिक्रिया स्वरूप और भी बहुत सारे दर्शन फिर आगे शुद्धाद्वैत, विशिष्टाद्वैत, द्वैताद्वैत आदि इनका आगमन हुआ, उन पर भी चर्चा परिचर्चाएं हुई। तो तुलसी ने दास्य भक्ति और अद्वैत दर्शन इन दोनों को मिला करके अपनी Rachna का आ, की का ताना बाना बुना है। मानस का दर्शन ग्रंथ के महाकाव्यात्मक रूप में प्रकट होता है रामचरितमानस का, और वह वस्तुतः जब महाकाव्यात्मक Rachna रामचरितमानस हम देखते हैं तो वह समष्टि के दर्शन की समर्थक दिखाई देती है। पूरी समष्टि माने पूरी सृष्टि के दर्शन को लेकर, जबकि Vinay Patrika का दर्शन आत्मपरक काव्यत्व के कारण या काव्यत्व के अनुरूप है, इसीलिए वह व्यष्टि परक दर्शन है। यह उनका अपने को केंद्र में रखकर तुलसी यहाँ पर दर्शन के संदर्भ में विचार करते हैं, जबकि रामचरितमानस में पूरी सृष्टि को सामने रखकर दार्शनिक दृष्टि से बात करते हैं। समष्टि व्यष्टि एक दूसरे के पूरक हैं। व्यष्टि को समष्टि से यानी व्यक्ति को सृष्टि से अलग करके देखना संभव नहीं है। यह संबंध, यह रिश्ता एक तरह से बूंद और समुद्र का रिश्ता है और बूंद बूंद से घड़ा भरता है, बूंद बूंद से घड़ा रिश्ता भी है। इसलिए व्यष्टि का अपना स्थान, उसकी अपनी पहचान निश्चित रूप से रहती है। तो व्यष्टि और समष्टि एक दूसरे के पूरक हैं। इसलिए मानस और Vinay Patrika के दर्शन को हम प्रकारांतर से या एकदम प्रत्यक्ष रूप से देखें तो अन्योन्याश्रित कह सकते हैं, एक दूसरे का पूरक कह सकते हैं। Vinay Patrika व्यष्टि दर्शन की प्रबल समर्थक और पक्षधर है और रामचरितमानस समष्टि दर्शन को हमारे समक्ष लेकर आने वाली Rachna है। इसलिए समष्टि व्यष्टि में यदि अंतर भी करें तो वह इन दोनों कृतियों के दर्शन के संदर्भ में ही करके देखा जा सकता है। मानस तक Tulsidas पर दार्शनिक संप्रदाय का प्रभाव था और वह प्रभाव अपेक्षाकृत तुलना में कुछ ज़्यादा था, जबकि समन्वयवादी कवि तुलसी वहाँ भी गतिशील हैं, दिखाई देते हैं प्रकट रूप से। और जैसा कि हम जानते हैं कि Vinay Patrika तुलसी की अंतिम सशक्त Rachna है, तो Vinay Patrika तुलसी की अगर प्रौढ़ता का प्रमाण हम देखना चाहें तो उनकी अंतिम प्रौढ़ कृति है, जहाँ पर तुलसी आकर एकदम रचे हुए, मंझे हुए, स्थापित, प्रतिष्ठित कवि, चिंतक, विचारक, दार्शनिक इस रूप में दिखाई देते हैं। इसलिए Vinay Patrika एक गंभीर Rachna, गांधीर्य से भरी हुई, उसकी जो विवेचना है उसमें चिंतन मनन पर्याप्त मात्रा में दिखाई देता है। वे भारतीय दर्शन की महानतम उपलब्धि यानी अद्वैतवाद को भक्ति के संस्पर्श से पुलकित करते हैं। यानी अद्वैतवाद का दर्शन शंकराचार्य द्वारा दिया गया अद्वैतवादी दर्शन और तुलसी की भक्ति भावना, ये दोनों जब मिल जाते हैं तो एक विलक्षण Rachna हमारे सामने आती है। तुलसी की भक्ति समग्र रूप से अगर हम देखें तो भारतीय संस्कृति के सार को, उसके निष्कर्ष को आत्मसात करती हुई आगे बढ़ती है। तो हमारे जो सांस्कृतिक मूल्य हैं, हमारी जो सांस्कृतिक धरोहर और परंपरा है, तुलसी अपनी भक्ति में उसका समावेश करते हुए, सन्निवेश करते हुए उसे अपनी Rachna में पिरोते हैं। तुलसी ने न जाने कई अनेक शताब्दियों में कोटि कोटि जनता को, करोड़ों लोगों को जो दृष्टि प्रदान की है इस Rachna के माध्यम से, अपनी रचनाओं के माध्यम से, वह स्तुत्य है। भारतीय दर्शन तुलसी की रचनाओं के बिना, तुलसी की दार्शनिक चेतना के बिना पूर्ण नहीं माना जा सकता, क्योंकि जिस तरह से Tulsidas ने अपनी सूक्तियों में, उक्तियों में, अपने सुविचारित कथनों में जिन दार्शनिक भावों को भरा है, वह जीवन दर्शन भी है, सृष्टि दर्शन भी है, व्यष्टि और समष्टि दर्शन भी है, और अतीत, वर्तमान और भविष्य का मूल्यांकन करने में मदद करने वाला, सहायता करने वाला दर्शन भी तुलसी का हमें दिखाई देता है। इसलिए हम कह सकते हैं कि जीवन के गहन दृष्टा महाकवि दार्शनिक अगर Tulsidas हैं तो वो वस्तुतः बहुत महान रचनाकार Hindi जगत में, भारतीय वांग्मय में और विश्व कवि के रूप में माने जाते हैं। तुलसी का समग्र साहित्य जो अलग-अलग तरह से हमें जीवन और जीवन मृत्यु को, सृष्टि को, प्रभु की ईश्वर की शक्ति को, जीव और आत्मा के संबंध को, माया को, इन सबको समझने की एक विशेष दृष्टि हमें देता है। अद्वैतवाद, भावुकतामयी भक्ति, भावुकतामयी भक्ति और अद्वैतवाद, इन दोनों में कोई बहुत निकटता, कोई तालमेल प्रतीत नहीं होता, दिखाई नहीं देता। लगता है कि जैसे परस्पर एक दूसरे के विरुद्ध खड़े हुए हैं। लेकिन सूक्ष्म रूप से अगर हम देखें तुलसी के संदर्भ में, विशेष रूप से Vinay Patrika के संदर्भ में, तो ऐसा नहीं लगता। शंकराचार्य एक महान दार्शनिक चिंतक विचारक थे देश के, और अद्वैतवाद का प्रतिपादन उन्होंने जब किया था तो भक्ति के संदर्भ में विशेष रूप से उसकी सार्थकता को ध्यान में रखकर ही किया था। इसलिए तत्वदर्शी, क्योंकि तुलसी तत्वों की मीमांसा करते हैं, वो बहुत बारीकी से सब चीज़ों को विश्लेषित करते हुए मनन चिंतन के आधार पर निष्कर्ष निकालते हुए चलते हैं। तो तुलसी ने अद्वैतवाद और भक्ति में कोई विरोध है ऐसा अनुभव भी नहीं होने दिया। पाठक को जब हम Rachna पढ़ते हैं तो हमें बिल्कुल नहीं लगता कि अद्वैतवाद में और भक्ति भावना में, सहज भक्ति में कहीं कोई दूरी है या परस्पर विरोधी भाव है। यह वैशिष्ट्य, यह गुण भी तुलसी की दृष्टि के कारण आया, क्योंकि Tulsidas इतने सरल, सहज लेकिन गंभीर चिंतक हैं कि उन्होंने उस गंभीरता को उस विश्लेषणात्मक दृष्टि से प्रस्तुत किया कि पाठक को उस दर्शन में कुछ भी कठिन प्रतीत नहीं होता, कठोर प्रतीत नहीं होता।
तुलसी की Vinay Patrika का अद्वैत भक्ति समन्वय ही, अद्वैत भक्ति समन्वय, इन दोनों में अद्वैत और भक्ति में कितनी खूबी से समन्वय करते हैं, यही उन्हें एक महान दार्शनिक प्रतिष्ठित करता है, प्रतिपादित करता है। अद्वैतवाद विश्व का सर्वश्रेष्ठ दर्शन माना जाता है। विश्व की समग्र ऊर्जा और शक्ति को एक अखंड ब्रह्म प्रतिपादित करने वाला यह दर्शन विज्ञान को भी नतमस्तक करने में समर्थ दिखाई देता है। जो वैज्ञानिक चेतना है उसको भी इस दर्शन ने एक तरह से नतमस्तक करने के लिए विवश या बाध्य किया है। समस्त प्राणियों में, समस्त भावनाओं में, मानवों में एक ब्रह्म और आत्मा की व्याप्ति समतावाद या मानवतावाद की उच्चतम निष्पत्ति है। बड़ा सहज रूप से शंकराचार्य ने जिसको प्रतिपादित किया उसी की बात Tulsidas भी करते हैं कि हर एक मनुष्य में, हर एक प्राणी में जैसे आत्मा है वैसे ही परमात्मा भी विद्यमान है। आत्मा और परमात्मा दोनों जब विद्यमान है तो दोनों का जो रिश्ता है, जो संबंध है, वो द्वैत का नहीं है, वो अलग-अलग नहीं है, वो अद्वैत हैं। और वो द्वैत प्रतीत भले ही होते हों, ये जो प्रतीति है ये भ्रामक है, ये मायाजन्य है, ये सांसारिक है। इसलिए इस प्रतीति से बाहर निकलकर हमें अपने अद्वैत संबंध को, आत्मा और परमात्मा एक हैं, अभिन्न हैं, वो भले ही भ्रमवश, मोहजालवश हमें अलग दिखाई देते हों, लेकिन अलग हैं नहीं। वैसे ही जैसे सूर्य और किरणें हैं, सूर्य और किरणें हमें दो प्रतीत होते हैं, लेकिन वस्तुतः दो नहीं है। यदि सूर्य नहीं है तो किरण का कोई अस्तित्व नहीं है। इसी बात को कबीर ने भी अद्वैतवाद को आगे बढ़ाते हुए बड़ी खूबी से अपनी रचनाओं में चित्रित किया, जब वो कहते हैं, जल में कुंभ, कुंभ में जल है, बाहर भीतर पानी, फूटा कुंभ जल जल ही समाना, यह तथ कयो ज्ञानी। ये जो कुंभ है ये प्रतीक है शरीर का, और उसके अंदर पानी आत्मा का प्रतीक है, बाहर का जल जो है वो सृष्टि का प्रतीक है, और अंदर और बाहर के पानी को मिलने से जो रोकने वाला पदार्थ है, जो दीवार है घड़े की, वो माया है। तो एक रूपक के माध्यम से बहुत सुंदर ढंग से कबीर ने भी शंकराचार्य के उसी अद्वैतवादी दर्शन का प्रतिपादन प्रतिष्ठा की, उसी को तुलसी ने भी इसके माध्यम से चित्रित किया। इसलिए तुलसी बार बार कहते हैं, मानवीय आशावाद का सर्वोत्कर्ष अगर कहीं है तो वो अद्वैत अद्वैत दर्शन में ही है। दर्शनगत महिमा में भी अद्वैतवाद प्रथम है। विशिष्टाद्वैत, द्वैताद्वैत, द्वैतवाद, शुद्धाद्वैतवाद, ये सारे दर्शन एक तरह से शंकराचार्य के अद्वैतवाद की प्रतिक्रिया हैं। उसी के प्रतिक्रिया स्वरूप इन दर्शनों का आगमन हमारे दर्शन जगत में होता है।
उपनिषदों का अद्वैतवाद दुख मुक्त था, इसीलिए वह अहम ब्रह्मास्मि की महानतम आशावादी निष्पत्ति के लक्ष्य तक पहुंच पाता है। ये एक बड़ी विशेषता, बड़ी उपलब्धि है कि अहम ब्रह्मास्मि जिसकी चर्चा बार बार अद्वैतवाद के संदर्भ में की जाती है, वो महानतम आशावादी निष्पत्ति के लक्ष्य तक इसीलिए ले जाता है क्योंकि अहम ब्रह्मास्मि जो है वह दुख मुक्ति का मार्ग है। किंतु शंकराचार्य ने प्रकट प्रत्यक्ष क्षण भंगुरता इसकी अवहेलना न करते हुए दुखवाद का सम्मान किया। अपने अद्वैत दर्शन में जगन मिथ्या, यानी ये जो जगत है यह मिथ्या है और यह मिथ्या आकर्षण है, यही बांधता और खींचता है। इसलिए बार बार शंकराचार्य ब्रह्म सत्य और जगत मिथ्या इसका प्रतिपादन करते चलते हैं कि सत्य यदि कुछ है तो वो ईश्वर है और उसी के द्वारा बनाया गया ये जगत, ये इस इसके जो प्रलोभन है, इसके जो मायावी आकर्षण है, वह वस्तुतः मिथ्या है। शंकराचार्य के अद्वैत दर्शन में दुखवाद यानी जगन मिथ्या का रामानुजाचार्य, माधवाचार्य, निम्बार्काचार्य और वल्लभाचार्य आदि ने जमकर विरोध किया। इसी विरोध के परिणाम स्वरूप भक्ति दर्शन का महान विकास, उसकी गति विशेष रूप से हमारे समक्ष आई। मध्यकालीन भारतीय दर्शन वस्तुतः भक्ति दर्शन ही था। इसीलिए मध्यकाल में भारतीय कविता भक्ति कविता बनकर हमारे सामने आती है। अगर हम यह कहें कि कविता के नौ रस होते हैं, नवरस होते हैं, तो इस नवरस अंग में भक्ति रस को भक्तों ने, चिंतकों ने अंगिरस, मुख्य रस माना है। यानी भक्ति रस जो है वो इन नौ के नौ रसों में कहीं ना कहीं विद्यमान रहता है। इस तरह से सारे रस यानी नवरस भक्ति रस में तिरोहित या समाहित भी हो जाते हैं। कुल मिलाकर भक्ति दर्शन के पूर्णतम और महानतम कवि Tulsidas ने Vinay Patrika में इस दार्शनिक चेतना को, इस भक्ति भावना को बखूबी पिरोया है। वे मध्यकाल की जो भारतीय स्थिति थी, जो भारतीय परिवेश और परिस्थितियां थीं, उनको अच्छी तरह समझ रहे थे। तुलसी ने एक नेतृत्व प्रदान किया मध्यकाल में भक्ति भावना और दर्शन और चिंतन के माध्यम से। उन्होंने जो रहस्य थे उन रहस्यों को खोला और पाठकों को, जन सामान्य को इस रहस्य से इस रहस्य के मर्म को उजागर करते हुए वास्तविकता का बोध कराया। इसलिए जो मध्यकालीन भारत है उसकी आत्मा को तुलसी अपनी रचनाओं के माध्यम से उकेरते हैं, उसको प्रकट करते हैं, ताकि सभी जो भारतीय हैं, पाठक हैं, वो भारत की स्थिति को समझ सकें, जान सकें और मुक्ति का मार्ग क्या है, साधना क्या है, भक्ति क्या है, प्रेम क्या है, समन्वय क्या है, इन सबसे वो प्रकारांतर से और प्रत्यक्ष रूप से जोड़ते चलते हैं। Vinay Patrika में तुलसी दर्शन अपने उत्कर्ष पर, अपने आ, अपनी पराकाष्ठा पर दिखाई देता है। इसीलिए तुलसी की अंतिम और प्रौढ़तम कृति होने पर भी यह Rachna इतनी गूढ़ Rachna होकर भी बड़ी रोचक, बड़ी प्रेरक, बड़ी मोहक Rachna बन जाती है। शुद्ध आत्मपरक दृष्टि से, यानी व्यष्टि दर्शन को ध्यान में रखकर लिखी गई Rachna के माध्यम से इस Rachna में तुलसी ने अपने चिंतन को सीधे सीधे शब्दों में, सहज और बोधगम्य शब्दों में इस रूप में व्यक्त किया कि दर्शन और रहस्यवादी चेतना पाठक पर रुकावट का कारण न बने, बाधा न बने। तुलसी का दार्शनिक रूप मुक्त रूप से व्यक्त होता हुआ हमारे समक्ष आता है और पूर्ण रूप से वह उस मूल भाव को, उस मूल समस्या को, उस मूल चेतना को हमारे समक्ष व्यक्त कर देता है। Vinay Patrika के अद्वैतवाद में दास्य भक्ति का समन्वय तुलसी की एक बड़ी उपलब्धि है। तुलसी दार्शनिक हैं, इसमें कोई संशय नहीं, लेकिन एक बड़े स्तर के दार्शनिक हैं। इसीलिए वो दास्य भक्ति का अद्वैतवादी दर्शन के साथ समन्वय करके जब उसे कविता में पिरोते हैं तो पता लगता है कि तुलसी का जो फलक है, तुलसी का जो विजन या परिदृश्य है, वो बहुत व्यापक है, विस्तृत है। यही कारण है कि अद्वैतवाद जीव और जगत को शतशय ब्रह्म ही नहीं घोषित करता, वस्तुतः उसका उद्देश्य ब्रह्म को मूल और महत्तम तत्व घोषित करने का रहता है। जीव और जगत महत्व है, महत्वपूर्ण है, लेकिन वो सब कुछ नहीं है। सब कुछ अगर है तो वो ब्रह्म है, उसी से जीव और उसी से जगत पैदा होता है। इसलिए ब्रह्म सर्वोपरि है, सर्वशक्तिमान है, उसके सामने ये चीज़ें, ये जो बाकी जो तत्व है वो उतने महत्वपूर्ण नहीं रहते। तुलसी Vinay Patrika में दार्शनिक और कवि के विरोध से, एक दार्शनिक कवि नहीं हो सकता, एक कवि दार्शनिक नहीं हो सकता, कुछ इस तरह की मान्यताएं भी हमें चिंतन जगत में, आलोचना जगत में मिलती हैं। लेकिन तुलसी ने ये सिद्ध कर दिया कि वो महाकवि भी हैं, बड़े कवि भी हैं और बड़े दार्शनिक भी हैं, चिंतक भी हैं। इन दोनों का विलक्षण समन्वय ये तुलसी की एक बड़ी उपलब्धि दिखाई देती है। इसलिए दार्शनिक और कवि के बीच का जो विरोध था, तुलसी उससे ऊपर उठ जाते हैं। इस विरोध को वो कोई तवज्जो, कोई महत्व नहीं देते। इसलिए अद्वैत दास्य भक्ति समन्वय में वो सफल दिखाई देते हैं। अद्वैतवाद, दास्य भक्ति और इनका समन्वय, इनमें वो सफल दिखाई देते हैं। शंकराचार्य और रामानुजाचार्य को एक कर देते हैं तुलसी Vinay Patrika के दर्शन के माध्यम से। ये समन्वय तुलसी ने, तुलसी को समन्वयवादी कवि भी कहा जाता है। बहुत सारे मुद्दों पर, पक्षों पर, क्षेत्रों में तुलसी ने समन्वय किया है। चाहे बात निर्गुण की और सगुण की हो, निराकार और साकार की हो, या भाषाओं के समन्वय की बात हो, भक्ति के समन्वय की बात हो, पात्रों के समन्वय की बात हो, बहुत सारे पक्ष हैं जिनकी चर्चा की जा सकती है। तो Vinay Patrika में आदि से अंत तक अद्वैतवाद की स्थापना है, प्रतिष्ठित है, और अद्वैत तत्व तुलसी के लिए सर्वोपरि है, सर्वश्रेष्ठ है। सूर्य को हरिशंकर विधि मूरत स्वामी, हरिशंकर विधि मूरत स्वामी, ये कहकर तुलसी संबोधित करते हैं। और शिव से देही कामारी श्री राम पद पंकजे भक्ति अनवरत गत भेद माया, इस तरह की उक्तियों से तुलसी राम और शिव के भेद को भी समाप्त करते हैं। शिव द्रोही मम दास कहावा, सो नर मोहि सपने हो नहीं भावा। ये ये राम खुद कहते हैं कि जो शिव द्रोही होगा वो मुझे बिल्कुल भाएगा नहीं, वो भक्त मुझे कभी भी अच्छा नहीं लगेगा। तो स्वयं राम शिव की उपासना करते हैं, शक्ति की उपासना करते हैं। तो इस तरह से तुलसी का यह जो समन्वयवादी दर्शन है, यह वास्तव में विलक्षण दर्शन है, प्रेरक दर्शन है। शिव से पाही भैरव रूप राम रूप रुद्र, इसकी पुकार भी तुलसी करते हैं। विष्णु शिव की सम्मिलित स्तुति भी करते हैं और बहुत सारे अवतारों की एक साथ स्तुति भी तुलसी करते चलते हैं। बंदों रघुपति करुणा निधान, जाते छूटे भाव भेद ज्ञान। बंधों रघुपति करुणा निधान, जाते छूटे भाव भेद और ज्ञान, ये तुलसी की मूल भावना है। इसलिए बार बार राम कृष्ण की एकता, राम शिव की एकता, इनका प्रतिपादन भी वो करते चलते हैं। Vinay Patrika में तुलसी ने अद्वैतवाद का प्रतिपादन बहुत मुखर होकर किया। ऐसे अनेक उदाहरण, बहुत सारे उदाहरण हैं जो इस बात के साक्षी हैं, प्रमाण हैं कि भगवान आप ही आदि हैं, आप ही मध्य हैं, यानी Ram से तुलसी कह रहे हैं कि आदि भी आप हैं, मध्य भी आप हैं और अंत भी आप हैं। आप ही से शुरू होता है, आप ही से सृष्टि आगे बढ़ती है और आप ही से समाप्त भी होती है। तो आदि, मध्य और अंत आप ही हैं। जब ऐसा है तो सृष्टि का सब कुछ आप में ही व्याप्त है, यानी आपका ये विराट रूप सृष्टि को समग्रतः आत्मसात किए हुए है। सारी सृष्टि, समग्र सृष्टि आप में ही व्याप्त दिखाई देती है। और फिर कहते हैं कि हे ईश्वर, ब्रह्मवादी सब में आपको ऐसे ओत प्रोत दिखाई देते हैं। जो जो कुछ ईश्वरमय है वो सब आप ही में प्रकट होता है, आप ही के भीतर दिखाई भी देता है। जै कैसे, बड़ा सुंदर उदाहरण देते हैं, जैसे वस्त्र कैसे बनता है? सूत से। तो वस्त्र में जैसे सूत्र है, ऐसे ही आप में सृष्टि भी विद्यमान है। सृष्टि का प्रत्येक जीव भी विद्यमान है। जैसे घट में मिट्टी, घड़ा जो है वह देखने में घड़ा है, लेकिन वो मिट्टी उसमें अगर न हो तो घड़ा कैसे बने? इसलिए जैसे घड़े में मिट्टी विद्यमान है, ऐसे ही हर जीव में प्रभु से कह रहे हैं कि आप भी विद्यमान हैं। अगर ये तत्व ना हो, Ram तत्व, ब्रह्म तत्व ना हो जीव में, सृष्टि में, जगत में, तो फिर कुछ भी विद्यमान नहीं होगा। बिना मिट्टी के जैसे घड़ा नहीं बन सकता, ऐसे बिना ब्रह्म तत्व के जीव जंतु, पशु पक्षी आदि ये भी नहीं बन सकते। सर्प में जहर जैसे विद्यमान है, काष्ठ करी में काष्ठ जैसे, लकड़ी का कोई भी बर्तन हो उसमें अगर लकड़ी नहीं होगी, काष्ठ नहीं होगा, तो बर्तन कैसे बनेगा? इसी तरह आभरण आदि में, यानी आभूषणों में जैसे स्वर्ण विद्यमान है, सोना अगर न हो तो आभूषण या गहने कैसे बन सकते हैं? तो ये जो सब कुछ सुंदर सुंदर दिखाई दे रहा है, सृष्टि सुंदर है, सृष्टि के तत्व सुंदर हैं, मनुष्य सुंदर है, जीव जंतु सुंदर हैं, ये सब कुछ जो दिख रहे हैं, इनमें जो सुंदरता की प्रतिष्ठा करने वाला तत्व है वो ब्रह्म है। अगर ब्रह्म न हो तो ये सब कैसे हो सकता है कि इस रूप में ये प्रकट हो? तो तुलसी इतनी सरलता से, इतने सुंदर उदाहरणों से अपनी बात को प्रतिपादित करते चलते हैं और अपनी भक्ति भावना को, अपने अद्वैतवादी दर्शन और दास्य भक्ति के समन्वय को हमारे सामने स्थापित करते चलते हैं। तुलसी कहते हैं, ऐसी मूढ़ता या मन की, इस मन की मूर्खता का भी क्या कहें, ऐसी मूढ़ता या मन की परिहरि Ram भगत सुर सरिता।
परिहरि Ram भगति सुर सरिता आस करत ओस कन की। ये मन बड़ा विकल है, बड़ा मूर्ख है कि Ram भक्ति रूपी सुरसरी देव नदी, गंगा नदी, यानी जो अमृत तत्व है Ram भक्ति रूपी, उसको त्याग देता है और ओस कन के पीछे भागता है, ओस के तत्वों के पीछे भागता है। तो ये मन की मूर्खता है कि वो वस्तुतः वास्तविकता को समझ नहीं पा रहा, और ये सारा माया के कारण, सांसारिकता के कारण, भौतिकता के कारण हो रहा है। इसलिए तुलसी कहते हैं कि वो जो Ram है, सिया Ram में सब जग जानी, इस सृष्टि में जो भी कुछ है वो सब कुछ सिया और राममय है। ये जो दृष्टि है तुलसी की, इसलिए वो कहते हैं ये अभेद दृष्टि है। जैसे ही हम इसमें भेद करेंगे तो हमें माया जो है वो ग्रस लेगी। फिर कहते हैं शून्य भीति पर चित्र रंग नहीं, तन बिन लिखा चितेरे। शून्य भीति पर चित्र रंग नहीं, तन बिन लिखा चितेरे, धोए मिटई न मरई भीत, धोए मिटई न मरई भीत, दुख पाई यही तन हेरे। ये कैसी विलक्षण अज्ञानता है मनुष्य की कि वो पहचान नहीं पा रहा वास्तविकता को, ईश्वर की सच्चाई को, शक्ति को, सर्वशक्तिमान होने की भावना को वो समझ नहीं पा रहा, और ये जो मायावी आकर्षण है इनमें वो निबद्ध हो रहा है। जनक जननी गुरु बंधु सुहृद पति सब प्रकार हितकारी, द्वैत रूप तम कूप परो नहीं, अस कछु जतन विचारी। कितनी बढ़िया कल्पना करते हैं, जनक जननी गुरु बंधु सुहृद पति सब प्रकार हितकारी, सबके लिए कल्याणकारी हैं। किसी भी रूप में अगर भगवान मिलते हैं तो वो कल्याणकारी हैं। और द्वैत रूप तम कूप, ये जो द्वैत भावना है ये अंधेरे कुएं की तरह है। इस तम कूप में जाने की आवश्यकता नहीं अज्ञानता के कारण, इसलिए इससे बाहर निकलो, परो नहीं अस कछु जतन विचारी। इस तरह से यत्न करके इस अंधकार में जो मोह और तृष्णा का मायावी आकर्षण का जो कूप है, कुआं है, उससे बाहर निकलने की आवश्यकता है। इसकी चर्चा तुलसी करते हैं। जगन मिथ्या तत्व का सम्मान भी वो करते हैं। हे हरि कस न हरऊं भ्रम भारी, कि हे प्रभु ये मेरे जो भारी भरकम भ्रम है, इनको क्यों नहीं तुम दूर करते? हे हरि, कस न हरऊं भ्रम भारी, यद्यपि मृषा सत्य भासे, सब लगी नहीं, जब लगी नहीं कृपा तुम्हारी। जब तक हे प्रभु तुम्हारी कृपा नहीं होगी तब तक ये मृषा यानी मिथ्या, ये भी सत्य ही प्रतीत होता है। तो मिथ्या मिथ्या लगे, सत्य सत्य लगे, यह कब होगा? जब तुम्हारी कृपा होगी। और जब तक तुम कृपा नहीं करोगे तब तक इस मोह जाल से, इस मिथ्या भ्रम से, इस मायावी आकर्षण से बाहर मैं कैसे आ पाऊंगा? इसलिए हे प्रभु, हे हरि, कस न हराऊं भ्रम भारी, तुम क्यों मुझे इस, इन भ्रमों से, इन विमुग्धताओं से बाहर नहीं करते? मेरी प्रार्थना है, मेरी विनती है कि मुझे इससे बाहर निकालो। सुभग सेज सोबत सपने, बारिधि बूढ़त भय लागे, कोटि हूँ नाव न पार पावतो, जब लगी आप न जागे। लाखों करोड़ों नाव आ जाएं, पार नहीं लगा सकती जब तक अपने अंतःकरण को हम न जगाएं, जब तक प्रभु की कृपा ना हो। भगवान जागेंगे तो हम भी जागेंगे, ईश्वर की कृपा होगी तो हमारा जागरण, हमारी अवस्था आएगी और इन तमाम भ्रमों से ये जो पर्दे हैं ये सब हट जाएंगे और इनसे हमें मुक्ति मिल जाएगी। तुलसी ने माया की अनिर्वचनीयता का भी वर्णन Vinay Patrika में किया। माधव अस तुम्हारी यह माया, वो कहते हैं कि मायापति तुम हो तो माया भी तुम्हारी है। ये जो आकर्ष संसार बनाया, सृष्टि बनाई और सृष्टि के अंदर सौंदर्य परक, आकर्षण परक प्रलोभन बनाए, ये भी तो तुम ही ने बनाए। तो इसलिए माधव अस तुम्हारी यह माया, करी उपाय पची मरिए तरिए नहीं जब लगी करहूं न दाया। जब तक तुम दया नहीं करोगे मैं लाख उपाय कर लूं, लाख लाख प्रयासों से पच पच के मैं मर जाऊं, लेकिन मुझे इस माया से बाहर निकलने का अवसर नहीं मिल पाएगा। क्यों नहीं मिल पाएगा? क्योंकि तुम्हारी कृपा नहीं होगी। तुलसी कहते भी हैं, जा पर कृपा Ram की होई तापर कृपा करे सब कोई। जब Ram की कृपा होगी तो फिर भौतिकता क्या, माया क्या, सांसारिकता क्या, सबसे मुक्ति हो जाएगी। इसलिए हे प्रभु, बिना तुम्हारी कृपा के, बिना तुम्हारी दया के, बिना तुम्हारी भक्ति और भक्त वात्सल्य के कुछ होने वाला नहीं है। मैं जो चाहूँ, जितने चाहूँ, जैसे चाहूँ, यत्न करूँ, प्रयत्न करूँ, लेकिन मुझे इससे कोई लाभ नहीं होगा। क्यों? क्योंकि होगा वही, होई है वही जो Ram रचि राखा, होगा वही जो तुमने रचा हुआ है। तो तुमसे मेरी प्रार्थना है, मेरी ये जो विनय भरी एक निवेदन है, आवेदन है, प्रार्थना है, इस पर तुम विचार करो।
तुलसी ने अद्वैतवाद, दास्य भक्ति और समन्वय आदि को लेकर, इनके समन्वय को लेकर बहुत सारे उदाहरण प्रस्तुत किए। दास्य भक्ति का समन्वय तुलसी की मौलिकता का प्रतीक है। यही नहीं, ब्रह्म जीव के परस्पर अन्योन्याश्रित संबंध, इनका भी वर्णन तुलसी ने बहुत अलग अलग स्थलों पर अलग अलग तरह से किया है। वो कहते हैं, ब्रह्म तू हो जीव, तू हो, तू है ठाकुर, हो चेरा। ब्रह्म तू हो जीव, तू ब्रह्म है, मैं जीव हूँ। तू ठाकुर है, मैं चेरा, मैं तेरा दास हूँ। तो ये जो भक्त और भगवान का संबंध है, आराध्य और आराधक का संबंध है, उसी की ओर संकेत करते हैं। जब लगी मैं न दीन दयालु तय, मैं न दास तय स्वामी। जब लगी मैं न दीन दयालु तय, मैं न दास तय स्वामी। मैं अगर दीनहीन नहीं हूं, भक्त नहीं हूं, दास नहीं हूं, तो तुम स्वामी कैसे हो? तुम स्वामी हो, इसीलिए मैं दीनहीन और भक्त भी हूं। तब लगी जो दुख सयऊं कयऊं यद्यपि अंतर्जामी। इस सब के बावजूद तुम अंतर्यामी हो, सब कुछ जानते हो, सब कुछ देखते समझते हो, भक्त की स्थिति का, भक्त की मनोभावों का सबका अनुमान तुम्हारे पास है, पर फिर भी मैं अपने मनोभाव तो तुम्हें व्यक्त करता ही हूँ, तुम्हारे सामने ये विनय, ये अनुनय करता ही हूँ। इसलिए तुलसी द्वैत को तम मानते हैं, तम माने अंधकार, और अद्वैत को तम से बाहर निकलने का मार्ग मानते हैं। इसलिए द्वैत जो है वो अंधकार है, अंधकूप है, और वो प्रतिपादित करते हैं कि जैसे सूर्य और ज्योति का संबंध है, जैसे चंद्रमा और चंद्रिका का संबंध है, जैसे पुष्प और सुरभि उसकी खुशबू का संबंध है, जैसे सागर और उसकी लहरों का संबंध है, ठीक ऐसे ही भक्त और आराध्य का संबंध भी है। इनको अलग करके नहीं देखा जा सकता, ये अभिन्न है, अद्वैत है और एक है। इस प्रकार से Vinay Patrika का जो दर्शन है वो अद्वैतवादी दास्य भक्ति के समन्वय का मौलिक दर्शन बनकर हमारे सामने आता है। तुलसी ने अद्वैतवाद के प्रति मूल रुचि मानस में भी व्यक्त की है। उसी का विस्तार हमें ये अंतिम प्रौढ़ Rachna तुलसी की, जिसको Vinay Patrika हम कह रहे हैं, उसमें दिखाई देता है। लेकिन इसका जो बीज वपन है वो मानस में तुलसी कर चुके हैं। सिया Ram मैं सब जग जानी, करहूं प्रणाम जोरी जुग पानी। दोनों हाथ जोड़कर मैं प्रणाम करता हूं, क्योंकि हर जगह, हर कण में, हर वस्तु में, हर पदार्थ में, हर व्यक्ति में सिया Ram सब कुछ वही दिखाई देते हैं। सिया Ram मैं सारी सृष्टि दिखाई देती है।
उमा जे Ram चरण रत विगत काम मद क्रोध, निज प्रभु में देखई जगत, के ही सन करही विरोध। कैसा विरोध है? मुझे तो सारी सृष्टि में सब कुछ प्रभु में दिखाई देता है और कुछ प्रभु बिना, Ram के बिना कुछ दूसरी चीज दिखाई नहीं देती। कुल मिलाकर एक दार्शनिक गहनता Vinay Patrika में यत्र तत्र उपलब्ध है। हम देख सकते हैं कि Vinay Patrika का यह जो दर्शन है, ये तुलसी की एक महान चिंतन परक दृष्टि का, जीवनानुभवों का, सृष्टि परक, जीव परक, आत्म परक और जगत परक जितने अनुभव हैं उनका एक निष्कर्ष है जो तुलसी ने हमारे सामने रखा है। तुलसी वास्तव में दर्शन को बहुत खूबी के साथ व्यक्त करते हैं। जो दार्शनिक चेतना है ये सहजता से प्रकट सामान्यतः नहीं हो पाती, पर तुलसी ने ऐसे ऐसे उदाहरण दिए हैं, ऐसी ऐसी काव्य पंक्तियां दी हैं, सूक्तियां दी हैं, जिनसे हम उनका अनुमान लगा सकते हैं कि तुलसी का जो दर्शन है वो जितना गहरा और गूढ़ है उतना ही सहज और बोधगम्य भी है। दर्शन वस्तुतः देखने के रूप में प्रयुक्त होने वाला शब्द है और दृश्य धातु से इस शब्द का उद्गम जब हम देखते हैं तो हमें लगता है कि शारीरिक आंखों से देखना एक पक्ष यह है जो इंद्रियजन्य है, जो स्थूल है। सूक्ष्म दृष्टि से यानी अपनी मेधा, अपनी प्रज्ञा, अपनी प्रतिभा, अपनी बुद्धि के माध्यम से देखना, ये अर्थ ग्रहण करते हुए उसको समझना, ये दूसरा रूप है दर्शन का, जिसे हम सूक्ष्म दृष्टि के रूप में भी देखते हैं। और तीसरा आत्मिक दृष्टि है, तो शारीरिक आंखों से यानी भौतिक चक्षुओं से, दूसरा सूक्ष्म दृष्टि से और तीसरा आत्मिक दृष्टि से। यह जो आत्मिक दृष्टि है यह अंतर्दृष्टि है, इसमें आंखें काम नहीं करती, इसमें अंदर तम की जो अनुभूति है, अंतरतम की जो अनुभूति है वह काम करती है। इसको लोकोत्तर अनुभूति भी कहते हैं। यही आत्मा अनुभूति भी है, क्योंकि जो ईमानदारी होती है, निष्ठा और सत्यता होती है, उससे इस अनुभूति का संबंध बन जाता है। तो तुलसी ने जीवन जगत के परमार्थिक रूप को, मानव जीवन के चरम लक्ष्य को और उससे संबंधित तमाम पक्षों, घटनाओं को चिंतन, मनन और साक्षात्कार के माध्यम से जीवन दृष्टि बनाने का प्रयास किया। यही तुलसी के दर्शन का मूल मंत्र भी है। दरअसल संसार के मर्म को, उस मर्म के ज्ञान को समझना, जीवन मरण के रहस्य का बोध करना कि जीव कब जन्म लेता है, क्यों जन्म लेता है, क्यों मर जाता है, कब मरता है, मरने के बाद कहाँ जाता है, ये ये जो तमाम अनुत्तरित से प्रश्न मिलते हैं समाज में, इन सब प्रश्नों से तुलसी जूझते हैं और इनका उत्तर खोजते हैं। इसीलिए ये जो रहस्यवादी जीवन मरण के प्रश्न है, जीवन क्षण भंगुर है तो क्षण भंगुरता के बाद क्या होता है? वो जो पानी केरा बुदबुदा आसमान उसकी जात कहते हैं, तो वो बुलबुला आता कहाँ से है, फिर फूटने के बाद क्या होता है, कहाँ जाता है? ऐसे कई प्रश्न। सुख दुख की वास्तविकता का भान और मैं, ये जो ईगो है, अहम अहम है, अहंकार है, इसका स्वरूप और आत्मज्ञान, ये जो अपने बारे में अपना मूल्यांकन करना, अपनी पहचान करना, इन तमाम पक्षों को भी, और इसी तरह पुरुष और प्रकृति के संबंधों का बोध कराना, ये सारे पक्ष हैं तुलसी ने जो अपनी दार्शनिक चेतना में समाविष्ट किए हैं। इसलिए तुलसी की दृष्टि में दर्शन जो है वो संसार की रहस्यात्मकता को, उसके मर्म को समझने का, उद्घाटित करने का एक रचनात्मक प्रयास है। परमार्थ रूप तुलसी ब्रह्म को मानते हैं, यानी Ram को मानते हैं। उनके अंश रूप में जगत को देखते हैं। उनकी अनन्य भक्ति के रूप में <clears throat> वो प्रपत्ति को यानी अपने समर्पण को देखते हैं, और भक्ति के साधनों का जो प्रकट रूप है, जो निष्कर्ष रूप है, उसे वो ज्ञान के रूप में देखते हैं। तो दर्शन जो है वो इस पूरी Rachna प्रक्रिया से, इस पूरी यात्रा से जिस निष्कर्ष को प्रस्तुत करता है, वही तुलसी Vinay Patrika के माध्यम से हमारे सामने रखते हैं। भारतीय दर्शन की यह धारणा हमेशा से रही है कि आध्यात्मिकता सर्वोपरि है। हमारे दर्शन में आध्यात्मिक तत्व को महत्व बहुत पहले से, बहुत ऊपर से, यानी श्रेष्ठता से दिया गया। इसलिए सत्य के अनुभव, भ्रांति के विनाश या नष्ट करने की भावना, जो भ्रांतियां हैं, जो भ्रम है, वो दूर होने चाहिए, क्योंकि जब तक भ्रम रहेगा, जब तक भ्रांतियां रहेंगी, तब तक हम सत्य को, जीवन को, सृष्टि को समझ नहीं पाएंगे, पहचान नहीं पाएंगे, और जो भी क्रिया होगी वो भ्रामक हो जाएगी। इसलिए भ्रांति का नाश होना चाहिए, इस पर सदैव तुलसी भी बल देते हैं। भौतिक सत्ता की क्षणभंगुरता दिखाकर मानव के मायावी भ्रम जाल को मिटा देना, आध्यात्मिक प्रकाश की खोज ही हमारे देश का दर्शन और दार्शनिक लक्ष्य बनाना, ये तुलसी अपनी Rachna के माध्यम से करते चलते हैं। इस तरह से मानव मात्र को बुद्धि भ्रम जनित, मायाग्रास जनित बहुत सी समस्याओं से, उन समस्याओं के जाल से मुक्त कराना, यह तुलसी का उद्देश्य इस Rachna के माध्यम से उभर कर आता है। जीवन की शाश्वत और मूलभूत समस्याएं, जो शाश्वत और मूलभूत समस्या जीवन की क्या है? आवागमन, जिसके बारे में बिहारी भी कहते हैं मेरी भवबाधा हरो राधा नागरी सोए। तो ये जो भवबाधा क्या है?
जन्म लो और फिर मर जाओ, यानी बार बार जन्म लो बार बार मर जाओ। तो इस आवागमन से मुक्ति की आकांक्षा है। स्थायी रूप से बैकुंठ में प्रभु चरणों में स्थान मिल जाए तो ये जन्म मृत्यु का चक्र ही समाप्त हो जाए। इसलिए जीवन मरण का समाधान वह भी खोजने का प्रयास तुलसी करते हैं। यही तुलसी ने भारत के दर्शन, भारत के पारंपरिक दर्शन से ग्रहण भी किया है। इस तरह Tulsidas इन समस्त परंपराओं का ओजस्वी, शक्तिशाली, सुदीर्घ, प्रेरक भारतीय धरोहर जो परंपराओं की है, उससे ये भाव ग्रहण किया तुलसी ने। और क्या कहते हैं, सुभग सेज सोबत सपने, बारिधि बूढ़त भय लागे, कोटि हुनाव न पार पावसो, जब लगी आप न जागे। जब तक कहते हैं ना कि आप मरे बिना स्वर्ग नहीं मिलता, जब तक हम अपने को नहीं देखेंगे, जिसकी बात कबीर भी करते हैं, मन का मन का डार, कर का मन का डार के माला फेरत जुग भया, गया न मन का फेर, कर का मन का डार के मन का मन का फेर। ये जो मन है, इसका जो मोती है, इसको घुमाने की जरूरत है। ये हाथ के माला के मोती घुमाने से, फिराने से कुछ होने वाला नहीं है। तो मन का मन का जो है उसको फिराने की, घुमाने की आवश्यकता है। उसी बात को Tulsidas भी यहाँ कहते हैं। इसलिए तुलसी ने अपनी वैचारिक Rachna Vinay Patrika में वैज्ञानिकता को, वैज्ञानिक तार्किकता को भी समाविष्ट किया है। वो गणेश जी की स्तुति अगर करते हैं तो उसका उनका अपना एक तर्क है, अपनी एक वैज्ञानिक दृष्टि, अपना एक दृष्टिकोण है। वो कहते हैं कि क्योंकि विद्यावारिधि गणेश जो हैं, गणपति जो हैं, वो प्रतीक हैं किसके? ज्ञान के। इसीलिए बिहारी भी एक जगह लिखते हैं, चले हो जाई यहाँ को करे हाथिन को व्यापार, नहीं जानत ई पूर्व से धोबी ओढ़ कुमार। कि क्या तुम नहीं जानते कि यहाँ किस वर्ग के, किस स्तर के लोग रहते हैं, और तुम हाथी का व्यापार करने चले आए। हाथी जो ज्ञान का प्रतीक है, गणपति के मुखारबिंद का जो प्रतिरूप है वो हाथी का ही है। तो कहा कि ये ज्ञान व्यान की बात ये बेचारे दो समय की मेहनत मशक्क़त करने वाले, रोटी रोजी कमाने में मशगूल रहने वाले ये मजदूर क्या जानेंगे। इसलिए ये ये जो ज्ञान की बात है ये ज्ञानियों में जाकर करो, इन मेहनत कश लोगों में इसका कोई अर्थ नहीं। वहाँ प्रतीक के माध्यम से तो यहाँ तुलसी ने गणपति की जो वंदना की है प्रारंभ में, उसका वैज्ञानिक आधार यह है कि वो विद्यावारिधि हैं, ज्ञान के प्रतीक हैं, शिक्षा के प्रतीक हैं। कुछ हमारे दिल्ली विश्वविद्यालय का जो एम्बुलम है, प्रतीक चिन्ह है, वो हाथी है, इसीलिए है क्योंकि वो गणेश जी का प्रतीक दिखाई देता है। तो विद्यावारिधि और बुद्धि विदाता, बुद्धि का अवदान करने वाले, बुद्धि को संयोजित करने वाले हैं गणेश। इसलिए गणपति की स्तुति पहले होती है। गणेश जी की स्तुति का एक तर्क है, एक कारण है, उसी को पहले वो लेकर चलते हैं। सूर्य देव की स्तुति क्यों करते हैं Vinay Patrika में? इसलिए करते हैं क्योंकि दोष, दुख, दुराचार और रोग, इन सबको नष्ट करने का, भस्म करने का, मिटा देने का काम सूर्य ही करता है। आप जानते हैं कि सूर्य स्नान कितना जरूरी है। सूर्य के बिना ये सृष्टि चल नहीं सकती, चाहे वो जड़ हो या चेतन हो, जीव हो या जगत हो। हम देख सकते हैं कि सूर्य की जो ऊष्मा है, ऊर्जा है, वो बड़ी प्रबल है। इसीलिए उसकी बात भी तो तुलसी ने सूर्य की स्तुति भी इसलिए की क्योंकि उसके बिना हम देख सकते हैं कि दोषों से, दुखों से, दुराचारों से, रोगों से, बीमारियों से इनसे मुक्ति नहीं हो सकती। तो सूर्य की वंदना भी होनी चाहिए। शिव की स्तुति वो इसलिए करते हैं क्योंकि वे सुख, संपत्ति, मति, सुगति आदि इन सब के प्रदाता हैं। तो महादेव हैं, देवों के देव हैं। ये समस्त सुख सुविधाओं को, समस्त शक्तियों को, आत्मबल को अगर प्राप्त करना है तो भगवान शिव की स्तुति आवश्यक है। भेद बुद्धि और दासों की विपत्ति को वे हरने वाले हैं। भगवान शिव ही हैं जो हमें भेदभाव से ऊपर उठाते हैं। कितना अद्भुत समन्वय तुलसी शिव के जीवन चरित्र में हमें देखने को मिलता है। उन तुल शिव की बारात में कैसे कैसे लोग एक साथ शामिल होते हैं। तो भगवान शिव जो देवों के देव हैं, महादेव हैं, वो अभेद दृष्टि से ही सृष्टि को देखते हैं। तो उन सब बातों को ध्यान में रखकर और तमाम तरह की आपदाओं, विपदाओं, बाधाओं से, दासता आदि से मुक्ति का भाव अगर हमें चाहिए तो हमें भगवान शिव को प्रसन्न करना होगा। इसलिए पहले गणपति की स्तुति, फिर सूर्य की स्तुति, फिर शिव की स्तुति। इसमें भी तुलसी का एक वैज्ञानिक दृष्टिकोण, तुलसी बहुत सूझबूझ के साथ इन सारी चीज़ों का विश्लेषण करते हुए आगे बढ़ते हैं। तो Tulsidas को हम इस दृष्टि से बहुत ही प्रौढ़ कवि, दर्शन का बहुत ही अनुभवी कवि, जीवनानुभवों का बड़ा कवि इस दृष्टि से मानते हैं, क्योंकि उन्होंने बहुत सारे संदर्भों को इसमें एक साथ पिरोया है। तुलसी की प्रासंगिकता इस दृष्टि से निर्विवाद है। आज भी तुलसी उतने ही प्रासंगिक हैं, उतने ही सार्थक हैं जितने भक्तिकाल में थे। इसका मतलब यह नहीं कि भक्तिकालीन परिस्थितियों में और आज में बदलाव नहीं आया, परिस्थितियां बदली, लेकिन वह जो मूल्य है, वह जो kaaljaye चिंतन है तुलसी का, वह आज भी उतना ही सार्थक है, क्योंकि उसकी प्रासंगिकता अभी भी वैसी की वैसी बनी हुई है। मनुष्य जीवन में भक्ति भाव कम नहीं हुआ, भक्ति आज भी, आस्था आज भी उसी तरह से अपना स्थान बनाए हुए है। तो उनके एक एक शब्द में वैज्ञानिकता, तार्किकता और विधिवत चिंतन, चिंतन मनन की एक श्रृंखला ये हमें प्रकट होती है, दिखाई देती है। वे अपने कोश ज्ञान का, तुलसी का जो जो स्मृति है, तुलसी की जो जीवनानुभव की दृष्टि है, वो उसको बहुत ही सुंदर ढंग से उघाड़ते चलते हैं, प्रकट करते हैं, उद्घाटित करते हैं और ये कहते हुए अपनी बात को वो आगे बढ़ाते हैं, तू दयाल दीन हो, तू दानी हो भिखारी। तू दयालु है, मैं दीनहीन हूँ। तू दानी है, मैं भिखारी हूँ। तो तू दयाल दीन हो, तू दानी हो भिखारी, हो प्रसिद्ध पात की तू पाप पुंजहारी। मुझसे बड़ा पापी, मुझसे ज्यादा प्रसिद्ध पापी दुनिया में कोई नहीं है, और तुझसे बड़ा पुण्य प्रतापी कोई नहीं है, पापों का हरण करने वाला तुझसे बड़ा कोई नहीं है। इसलिए तेरा और मेरा रिश्ता है, मैं तेरे पास इसीलिए आया हूँ क्योंकि न तो तेरा कोई काट है और न मेरा कोई काट है। तो ये जो रिश्ता वो बनाते हैं, नाथ तू अनाथ को अनाथ कौन मोसो, हे नाथ तुमसे बड़ा नाथ कौन है और मुझसे बड़ा अनाथ कौन है। मो समान आरत नहीं आरत ही हर तो सो, मुझसे बड़ा पापी कोई नहीं है, दोषी कोई नहीं है और तुझसे बड़ा पाप हरने वाला कोई नहीं है। तो ये जो Vinay Patrika है वास्तव में इस दृष्टि से बहुत दुर्लभ Rachna है और तुलसी के दर्शन का एक गहन जीवनानुभव इसके साथ हमारे साथ हमें देखने को मिलता है।
इसी के साथ हम धन्यवाद देना चाहेंगे Dr. P. C. Tandon साहब का। और मित्रों, जल्द आपसे मुलाकात होगी और उस मुलाकात में हम ज़रूर Hindi ki kaaljaye रचनाओं पर बात करेंगे। तब तक के लिए नमस्कार। नमस्कार।
जी नमस्कार।